नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि M एवं B इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में Astro 4 you को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, इस नाम के दोनों लोगों में मजबूत संकल्प एवं फैसला करने की शक्ति बहुत ज़्यादा होती है। मित्रों, आपको बता दें कि M नाम के जातक जहां कहीं भी होते हैं तो अपने आसपास के लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने में बहुत ज़्यादा माहिर होते हैं। लेकिन यदि B नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक किसी भी ग्रुप में शामिल होना, किसी भी नए लोगों के साथ में अपना समय बिताना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि इस नाम के लोगों को नए लोगों से मुलाकात करना या नए नए ग्रुप में शामिल होना ज़्यादा पसंद नहीं होता है। मित्रों, इस नाम के जातक अपने जीवन में ज़्यादा परिवर्तन करना, ज़्यादा बदलाव करना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन यदि M नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक स्थिति के मुताबिक अपने अंदर बदलाव करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि इस नाम के जातक अपने जीवन में बहुत ज़्यादा चालाक, बहुत ज़्यादा चतुर होते हैं एवं इस नाम के जातक यदि किसी भी काम को करने में थोड़ा बहुत भी योगदान देते हैं तो उस काम का पूरा श्रेय खुद लेना चाहते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा अहंकारी होता है, यानी कि इस नाम के लोगों के भीतर घमंड बहुत ज़्यादा होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि अपने अंदर कुछ परिवर्तन, कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो इन दोनों का आपसी जीवन बहुत ज़्यादा गतिशील एवं ऊर्जावान होगा। मित्रों, आपको बता दें कि B नाम के लोगों के भीतर भी अहंकार की भावना बहुत ज़्यादा होती है एवं इस कारण से इन दोनों का अहंकार टकरा जाता है एवं ऐसे हालात में इन दोनों का वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होता है।
मित्रों, M नाम के जातक एवं B नाम के जातक यदि अपने दाम्पत्य जीवन या अपने प्रेम जीवन में कुछ समझौता करते हैं तो इन दोनों का दाम्पत्य जीवन सामान्य रूप से सही होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में Astro 4 you को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के बारे में आपका जो भी विचार हो तो आप अपने विचार को इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि आपके अलावा बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें एवं अपने दाम्पत्य जीवन या अपने प्रेम जीवन के बारे में सारी बातें पता कर सकें। धन्यवाद।